ओम श्री साई नाधाय नमाहा अध्याय पांच श्री साई पुनह प्रागट्य श्री गणेशाय नमाहा श्री सरस्वत्यय नमाहा श्री गुरुब्यो नमाहा श्री कुल्देवतायय नमाहा श्रे सीता राम चंद्रा अभ्याम नमाहा श्रे सद्गरु साई नाथाय नमाहा छेल्ला अध्याई मा वरणव्या भुजब साई बाबा अलोग थाया पछी पुनह शिरडी क्यारे आव्या तेनू वरणण प्रथम करूँ छो चांद पाटिल नी जान साथे बाबा शिरडी आव्या निजाम राज्यना अउरंगाबाद जिलामा धूप नामे गाममा चांद पाटिल नामे एक मुसलिम ग्रहस्त रहतो होतो अरंगाबाद जता एक वारतेनी गोडी खोवाई गई बे महिना सुधी तेने खोग जिनवट थी तपास करी पड़ घोडी हाथ लागी नहीं निराश्थाई जीन खवापर नाखी ते औरंगाबाद पाचो फर तो हतो साड़ा चारेक कोस चाल्या पछी मार्गमा एक घटादार आमबाना वुक्ष पासे ते आव्यो तो तेना थड़ नजीक एक नर रत्नने बेठेला तेने जोया तेमने माथे टोपी तथा अंगे कफनी हती अने बगलमा सटको हतो चलम पिवानी ते तयारी करता हता तेने चांद पाटिलने पासे बोलावयो अने चलमना बेदम लई जरा थाक खावानू तेने कहियो त्यारे चांद पाटिल बोल्यो मारी खोवायली घोडीने हुँ गोत्वा निकल्यो छो एटले आफकीरे तेने कहियो पासे ना नाडामा तारी घोडीनी तपास गल चांदे त्यां जैने जोयो तु भारे अचंबा वच्चे पोतानी घोडीने त्यां चरती जोय एथी आ फकीर कोई सामान्य मान्वी न थी पण कोई भारे ओल्यो छे एम तेने लागियो घोडीने दोरीने ते आ फकीर पासे आवेओ चलम तु पिवा माटे तैयार हाती पण तेमा बेवस्तु खूडती हती एक तेनी सारी भींजवा पाणी नोतु अने बीजों चलम सडगाववा देवता नोतु फकीरे पोतानो चीपियो लई जमीन मा खोडी दिदो जे थी लाल चोड अंगारो बाहर निक्रेओ जे उपाडी ने चलम पर मुकी दिधो पची तेमने जमीन पर सटको पचाड़ेओ जे थी भूमी मा थी पाणी बहवा लागियो ते जडमा पेली सारी भींजवी निचोवी ने चलम पर वीटी आम बद्धूं तयार थता तेमने चलमना दम लिधा अने पची चांद ने ते पीवा आपी आ जोईने चांद पाटिल तो भारेविस मह पामियो अने पोता ने घेर पधारी जमवा माटेया अजब फकीर ने विनंती करवा लागियो बीजे दाहडे असाई पाटिल ना घेर गया अने थोड़ा दाड़ा तेने त्याज रहा आ पाटिल धूप गामनो तलाटी हातो तेना साड़ानो वेविशाल शिरडी मा कर्यू हतूं अने तुरत माज तेना लगन लिवाया तेथी पाटिले शिरडी जान लई जवानी तयारी करी जान साथे आ फकीर पन शिरडी आवया लगन तो निर्विखन उकली गया जान पन धूप गाम पाची गई पन आ फकीर शिरडी माज रोकाया अने कायम ने माटे तेमने त्याज निवास करेओ आ फकीर नू नाम साई केम पड़ियो उपर कहली जान शिरडी आवी ने गाम बाहर खंडोबाना देवल पासे ना भगत महलसा पती ना खेतर माँ एक वडला नीचे उतरी जानना गाडा खंडोबाना देवल पासे छूटया अने जान वाडा एक पची एक गाडा मती उतरया आ फकीर ने उतरता जोई भगत महलसा पती ये कहिऊ या साई इतले आओ साई अने तिमनों सतकार करेओ बीजा पन तेमने साई नामे जबोलावा लागे त्यार थी आ फकीर साई नामे प्रसिद्ध थया अन्ने संतों नो सत्संग आम साई बाबा शिरडी पधारी मसीद मा रहवा लागे पोते शिरडी पधार्या ते पहला घणा वर्ष्थी देवी दास नामे एक साधु शिरडी आवे ने रहता आता तेमनों सत्संग बाबाने बहु गमतो तेमनी जोडे मारूतीना मंदिर मा तेमज चावडी मा बाबा रहा आता तेमज कितलोक समय एकला पन रहा आता एपची जानकी दास नामे एक बीजा संत शिरडी मा आवीने रहा एमनी जोडे पन बाबा कथा वारता मा घणों समय गाडता हता केटलीक वार जानकी दास बाबा पासे मसीद मावीने पन बेशता हाता वली पुन तामबेना गंगा गीर नामे एक वैश्य ग्रहस्त संत आता ते पन घणी वार शिरडी आवता हाता एवामा एक वार पोते उचरेला बागने पाणी पीवा सारू बनने हात मा पाणी ना घणा उचकीने जता साई बाबाना तेमने दर्शन्त है ते वाज ते बोली उठ्या शिरडी भाग्यवन्त छे के तेने आवू रत्न मड़ी गयों छे आजे ते भले पाणी भरे पन ते कोई सामान्य मानवी न थी अरे शिरडी भाग्यवन्त तता पुण्यवन्त छे ते थी जे तेने आ रत्न लाध्यूं छे वड़ी अक्कल कोटकर महराजना शिश्य पदार्या त्यारे तिया बाबाने देखता जे तेमने बधाने कईू हतू खरे खरा मुल्य रत्न छे पो ते सामान्य मानवी जेवा देखाई छे पण ते गर पत्थर न थी पण रत्न छे अने आ वात्नी खात्री तमने बधाने भविश्यमा जरूर थी थाशे एटनू सूचन कर्या पछी ते येवला पाचा गया हता श्री साई बाबा युवान हता ते समयना तेमना विशे आनंद नाथ जेवा संतन आ बोल हता श्री साई बाबा नो पोशाक तथा नित्त क्रम युवानी मा बाबा माथा उपर वाल वदाहरता कदी माथू मुंडावता नहीं पोशाक पहलवान जेवो पहरता हता शिर्डी थी त्रणेक माईल दूर राहता जता त्यां थी जाई, जूई, जेणडू जेवा नाजुक फूल ना छोड लई आवता अने मसीद पासे सूकी जमीन गोडी ने ए छोड तेमा वावता हता जाते पाणी पाता हता वामन तात्या नामे एक कुम्भार भक्त तेमने नित्य माटीना वे गड़ा देतो हतो ए गड़ा लई, पाणी भरी बाबा जाते आचोड ने पाणी पाता हता कुवा माथी जाते पाणी खेची, गड़ा भरी, पोते खबहे मुकता हता पकाव्या विनाना काचा घड़ा होवा थी, जे वाते नीचे मुकता, ते वाजे फूटी जता ते थी पेलो तात्या बीजे दाढ़े वड़ी बे नवा घड़ा बाबा ने देतो आक्रम त्रण वर्ष सुधी चाले हतो बाबा ये आवी नित्य नियमित मजूरी करी ने तिया फूल छोड़नो सारो बाग बनावे वहतो ए स्थान पर आजे बाबा ना समाधी मंदिर नी मोटी इमारतू भी छे जिया आजे असंध्य भक्तो आवी ने नित्य समाधी ना दर्शन पूजन करे छे लीमडा ना वुरुक्षनी चे स्थापेली पादुकानी कथा भाई कृष्णा जी अली बाग कर नामे अक्कल कोट कर महराज नो एक भक्त नित्य अक्कल कोट कर महराज ना फोटा नी पूजा करतो एकवार तेने शोलापुर जिल्लामा आवेल अक्कल कोट जैने महराज नी पादुकाना दर्शन करी तेनो पूजन करवानो संकल्प करेओ पन त्यां जता अगाव तेने स्वपन आविऊं स्वपन मा अक्कल कोट कर महराज प्रगट थाई तेने करिऊं भाई, हवे मारो वास शिर्डी माँ छे, त्यां जहिने तारी पूजा मने अरपण करजे। एथी भाई कृष्णाजीनों विचार बदलायो, ते शिर्डी आवयो अने बाबानों पूजन करयों, अने शिर्डी माज छ मास रोकायो तथा सुखी थयो। पोताने थैल स्वप्ननी यादमा तेने पादुका तयार करावी। शके अढ़ार सो चोत्रीस इतले सने उग्णी सो बार ना श्रावण मास ना शुब दिने दादा केलकर तथा उपासनी महराजे रीत सर धार्मिक विधी करावी अने लिम्बडाना व्रुक्षनीचे ते स्थ आपित करी। तेनु नित्य पूजन करवा माटे एक दीक्षित ब्राह्मनने नियुक्त करे। अने तेनी व्यवस्ता भक्त श्री सगुण मेरु नायकने सोपी। आ कथानो पूरो अर्थ। श्री साई बावाना महान भक्त थाणाना निव्रुत मामलत दार श्री बीवी दे तेवे आ बावतनी श्री सगुण मेरु नायक तथा गोविंद कमलाकर दीक्षित मारफत तपास करी छे। अने आ पादुकानो सलंग इतिहास लखी ने साही लिला मासिक ना बीजा वर्षना अंक एक ना पान पच्चीस बेतालिस पर प्रसिद्ध करेल छे। शक्के धार सो चोतरीस एकले सने 1912 मां मुंबईना डॉक्टर रामराव कोठारे बाबाना दर्शनार्थे शिरडी आवया। त्यारे तेमना कमपाउंडर तथा मैत्र कृषनाजी अली बाग कर पन तेमनी जोड़े आवे लाहता। आ कमपाउंडर तथा भाई कृषनाजी ने श्री सगु जोड़े तेऊ कहीं करवु जोईए। तेथी बाबानी पादुका बनावी ते स्थले स्थापना करवानौ तेमने संकल्प करे। प्रथम तो कोई साधा पत्थर नी पादुका बनावा तेमने धारेलू। पन पेला कमपाउंडरे सूचन करियूं कि जो मारा शेट पुष्प, शंक, चक्र, पुरुष इत्यादी दोरी आपया। एनी साथे आपादुका उपर श्री बाबानी अजब योग शक्ती तथा लिम्वडानी व्रुक्षनी महत्ता दर्शावतो नीचे नो श्लोपण कोत्राव्वा सूचुयूं। सदा निम्व व्रुक्षस्य मूला धिवासाद सुधास्त्राविनं तिक्त मपी अप्रियंतं। तरुम कल्प व्रुक्षादिकं साधयंतं नमामीश्वरं सद्गुरुं साइनाथं। अर्थ हूं सद्गुरु श्री साइनाथ ने प्रणाम करूं छों। जे मने आ लिम्वडाना व्रुक्षना थड़ पासे पोताना वास वड़े एक कडवा तथा अप्रिय लिम्वडाने कल्प व्रुक्ष करता पन भारे सुधा वर्सावतो अम्बुत जेवो बनावियो छे उपासनी महराजना असूचन नो स्विकार थयो अने ते मुझब अमल थयो डॉक्टरे पादु का मुंबई माज तयार करावी अने कमपाउंडर जोडे ते शिर्डी मोकली श्रावणी पूर्णी माने रोज तेने स्थापन करवानी बाबाय आग्ने आपी ते दाहडे सवा अने अग्यार वागे खंडोबाना देवड थी एक वर्गोडो काडी श्री जीबी दिख्षित पोताना माथा पर उचकी ते मस्री द्वार का माईमा लाव्या आतो प्रभुना चरण कमल छे एम बोली बाबाय आपादुकाने स्पर्ष करेओ अने लिम्बडाना व्रुक्ष तड़ेज तेनु स्थापन करवानी आग्निया आपी आने आगले दाहडे मुंबई ना एक पादशा शेठ नामे पारसी भक्ते मनी ओडर थी बाबाने 25 रुपया मोकले हाता ते रुपया बाबाय आपादुका स्थापन मा वापरभा आपी दिधा आ स्थापन न कुल खर्च रुपया सोथ है ओ जे माटे उग्राणों करीने पोणों सो रुपया एक ठा करया हाता प्रथम ना पांच वर्ष तो श्री दिख्षीते नित्ते आ पादुका पूजन करियूं अने पछे आ पूजन लक्ष्मन काचेश्वरज करता हाता अहीं दिवाबत्ती माटे प्रथम पांच वर्ष डॉक्टर कोठारे दर मासे बे रुपया मोकलता हाता पादुकानी आसपास उभी करवानी जाली नी वाड पन तेमनेज मुंबई थी मोकली ए जाली तथा च्छापरू स्टेशन थी शिर्डी लाववाना साड़ा साथ रुपयानू खर्च श्री सगुण मेरू नायके कईरू हवे आ पूजन नाना पूजारी जखडी करे छे अने सगुण मेरू नायक नित्ते नईवेद्ध धरावे छे तथा सांजना दिवापन करे छे भाई कृष्णाजी मूर तो अक्कल कोट महराजना भगत हता शक्के अधारसो चोंत्रीस मां अक्कल कोट जता मार्ग मां ते शिर्डी उत्रया त्यारे पादुका स्थापन नी तयारी थाई गई हती बाबाना दर्शन करया पशी तर तज तेमने अक्कल कोट निकली जऊँ हतु ते थी बाबानी रजा मांगी त्यारे बाबा बुल्या अरे अक्कल कोट मां अगे शूं छे त्यां तू केम जाई छे त्याना माहराज तो हवे अहीं बेठा छे ए सामडी भाई क्रुषनाजी अक्कल कोट गया निक श्री बीवी देवनू अनुमान छे के आज सर्व विगतनी हेमाडपंत ने खबर नोती जो खबर होत तो सक्चरित्रमा तेनू विगत्वार वरणनत्यो जरूर आपता मुहिद्दिन तंबोली जोड़े कुष्टी अने जीवन परिवर्तन हवे बाबानी बीजी कथा कई है शिर्डी मा मुहद्दिन तंबोली नामे एक मल लातो केतलीक बाबतमा तेने बाबा जोड़े बनतु नहीं ते थी बनने वच्चे टंटो थयो जे मा बाबा हारी गया त्यार थी बाबा ये पोशाक ते मज नित्त क्रम बदली नाख्यो पोते लंगोट पेरवा मांडया अने अंगे कफनी धारण करवा लागया तथा मा थे एक कपड़ा नो टुकडो वीटता सुहा बेश्वा सारू एक गुणपाट नो टुकडो राख्यो फाटेला सांधेल कपड़ा पेहरवा माज ते आनंद मानता हता ते घणिवार कहता बाद शाही करता फकेरी उत्तम छे फकेरी ना तोले कोई चीज ना आवे साधु गंगागीर ने पन कुष्टी नो शोख हतो तेने एक वार कुष्टी उपर वैराग्या आगयो केम के कोई अनुभवी संतना शब्द तेने काने पड़े आता के तारो देह गसी नात अने प्रभु जोडे प्रीत बांध त्यार्थी गंगागीर संसार छोड़ी ईश्वर दर्शन पाचल लागया पुन तामबे पासे नदीना काठे तेमने मठ बांधयो अने शिश्यो जोडे त्याज जैई वास करेो साही बाबा लोको जोडे बव भड़ता नहीं पन लोको पन तेमनी जोडे खास वाच्चेत करता नहीं पोते मात्र पूछेला प्रश्णो नाज उत्तर देता नित्य दहाडे लिम बड़ाना वरुक्षतळे बेसी रहता अने कोई वार गामना सदर वहलाना काठे बावलने चाएं बेसता बपोरे मरजी पड़े तो फरवा जता कोई वार नीम गाम जता तो त्यां त्रिकम जी डेंगले ने घेर जैने बेसता शिडी बाड़ा साहिबने बाबा चाहता तेना नाना भाई नाना साहिबे बेवार लगन करियूं छता तेने पुत्र नोतो ते थी बाड़ा साहिबे आ नाना साहिबने बाबा ना दर्शनार थे मोकलया अने थोड़ा समयमा बाबा नी कृपा थी नाना साहिबने त्यां पुत्र थयो त्यार थीज लोको थोक बंद बाबाना दर्शने आववाल आगया अने बाबानी कीरती प्रसरी अने अहमद नगर सुधी पहुँची त्या थी नाना सहेब चांदोर कर केशव चिदंबर तेथा बीजा घणा मानसो शिरडी आवता थाया दाड़े बाबानी आसपास भक्त मंडल जामतू ये पड़ू पड़ू थाई रहेली मसीद मा बाबा रात्रे सुई रहता चलम, तम्बाकू, पत्रानू टमलर प्यालो, छूटी लांबी कफनी, माथे बांधभानो टुकडो अने पेलो सटको दंडू को एटली इज वस्तुव बाबा पोतानी पासे रागता आता माथे जटानी माफक बाबा पेलो टुकडो बांधता अने तेनो छेडो डाबा कान पर थी पीट पर लटकतो रहतो दिवसो सुधी पोते एक कटको दोता नहीं, बाबा चंपल के जोड़ा काईज पेरता नहीं, अंदर पोते कौपीन लंगोटी पेरता थंडी न लागे ते माटे लाकडाना कठेडा पर डाबो हाथ राखी, धुनी सामे सदा दक्षिना मुख बेशता हता अहंत्व, कामना, यग्न्यफळ ए सर्व तेमने आ धुनी ने जर्पन कर्यू हतो पोते अल्ला मालिक नो सदा जब करता आ मसीद मां बे भाग हता, तेमां एक मां बाबा बेशता तथा बधा भक्तो त्यां आवीने तेमना दर्शन करता इस भी सन उग्णी सो बार पछी मसीद समरावी तेनी फरस बंधी बांधी छे आ मसीद मां रहवा अवयागाव दीर्ग काड परियंत बाबा तकिया नामे एक बीजा स्थड़े रहता जियां बाबा पगे घुगरा बांधीने मनोहर नुरुत्य करता अने प्रेहिम्थी भजन गाता हता पाणी नू तेल बनावियो बाबाने दिवा बहु गंता बाबाने तेल न आपूँ एऊ नक्की करियू ज्यारे हमेश माफक बाबा तेल मांगबा गया त्यारे तेलो कोई चोखी न पाड़ी अने किदू अमार तेल न दे बाबा शान्त बनी मसीद मां पाचा आवया कोडिया मा वाटो मोकी पेला वाणिया कुतु हलती जोई रया पेला तीनना टमलर मा थोड़ू तेल हतुने तेलाई बाबा है तेमा पाणी उमेरियो अने पशे थोड़ू तेमा थी पीदू आमे पाणी ने पवित्र बनावी पुनाह ते टमलर मा रेडियो अने बद्धा कोडिया मा ये पाणी पूरियो अने दिवा सड़गावया ए दिवा आखी रात जल्या ये जोई पेला वाणियाओ तो बहुँ अचम्बो पामया अने सव विमासन मा पढ़या तिमने पस्तावो थयो अने बाबानी माफी मांगी बाबाय तिमने माफी आपी अने भविश्यमा कदी जूठू न बोलवानी आग्या करी धोंगी गुरू जवाहर अली उपर वर्णवेल कुस्ती ना प्रसंग पछी पांच वर्ष बाद जवाहर अली नामे एक फकीर अहमद नगर्थी राहता पोताना शिश्यों ने लईने आवेओ अने वीर भद्र मंदिर नजिकना मेदान मा ते उत्रेओ ते विद्वान हतो अने आखु कुरान तेने मोड़े हतो तेनी बोली पण बहुँ मीठी हती जे थी गामना धार्मिक भाव वड़ा घणा मानसो तेनी पासे आवता हता अने तेने मान देता हता लोकोंनी सहाय लई वीर भद्र मंदिर नी पासेज इद गाह बांधवानो तेने प्रारंब करेओ पन तेमा कैंक कजियो थता जवाहर अली ने राहता छोड़ी जव पगड़ो अने ते शिर्डी आवेओ अने बाबा जोड़े मसीद माज रहवा लागेओ तेनी मीठी वातों थी लोकों भोड़वाया तेतो बाबाने पोताना चेला केवा लागेओ बाबाये पन तेनों विरोध करेओने अने तेना चेला बनवानी हाँ पाड़ी पची तो गुरु चेला बनने राहता जैईने रहवानों नक्की करेओ पन गुरुने आ शिष्यनी योग गिता केटली उंची छे तेनी कशी खबर नोती पन शिष्यने तो गुरुना चिद्रनी जान हती छता बाबा तेनों मुद्दल अपमान करता नोता पन पोतानों यथार्थ धर्म बजावता हता अने गुरुनी सर्व प्रकारे सेवा करता हता राहता थी बनने शिर्डी पन किटलिक वारालता पन कायमी रहवानू तो राहता आज राख्यों हतु आम बाबा प्रेमार भक्तों थी दूर रहे ते शिर्डीना लोकोंने गमतुनों थु तेथी एक भक्त मंडल बाबाने शिर्डी पाछा लई आवा माटे राहता गयों त्या जई जई जारे सव बाबाने इद गाहमा मलया त्यारे ते बद्धा शाहेतू थी आव्या छे ते सर्व बाद करी त्यारे बाबा ये तेमने कहियों आ फकीर बहु खराब स्वभाव ना छे आ वाद सामड़ी ते क्रोधे भराशे अने मने आवानी रजा आपशे नहीं माटे ये फकीर पाछा आवे ते पहलां तमें शिर्डी चाल्या जाओ बाबा आम वाद करता हता तेहां जे जवाहर अली तो आवी पहुँचे और पोता ना चेला ने लई जवानों प्रयत्न करनारा आ लोकों पर गुस्से थायो भूम पराड़ा पाड़वा ला गयो पन छेवटे गुरु तथा चेला ने बन्ने ने शिर्डी लई जवानों नकी थयो एथी बन्ने शिर्डी आवी ने रहा पन थोड़ा दाड़ा पछी देवी दास ने जवाहर अली जोडे संबाद थयो तेमा जवाहर अली हारी गयो औने तेनू अग्णियान प्रगट थयो बाबा चांद पातिलनी जान जोडे शिर्डी आवया तेनी पन पहला बारेक वर्ष थी आ देवी दास शिर्डी आवी मारूतीना मंदिर मा रहता हता ते देखावडा तथा पाणिदार आखो वाला हता अने ते जवाहर अली ने देवी दास पासे लेए आवया अने ते बे वच्चे धर्म संबाद गोठवेओ तेमा जवाहर अली हारेओ ते थी ते शिर्डी छोडीने नासी गयो अने बीजापूर जईने रहेओ घणा वर्ष बाद ते एक वार शिर्डी आवयो ते आरे तेने बाबाने साश तांग दंडवत प्रणाम करया पो ते गुरू अने बाबा चेला एवो तेने ब्रहम थयो हतो ते उड़ी गयो अने पस्तायो छता बाबा तो तेने मान जापता आत्म दर्शन माटेना प्रयत्न करनार शिष्यना धर्म केवा होई तथा अहंत्व छोडवा सारू शिष्य केवु वर्तन राखूं ते साई बाबा ए आद्रुष्टान्तमा प्रत्यक्ष दरशावियों छे आ कथा साई बाबा ना महान भक्त मानसा पतिय कहे छे हवे पछीना ध्यायमा राम नोमीन उत्सव मशीर नी पूर्व स्थिती ने तेमा करेलो जिरुणो धार इत्यादिनू गर्णन पाशे स्वस्ती श्री संत सज्जन प्रेरिते भक्त हेमाड पंत विरचिते श्री साई समर्थ सक्चरित्रे श्री साई पुनह प्रागत्य नाम पाँचमो अध्याय संपूर्णाम श्री सद्गुरु साईनाथा रपणमस्तु शुभं भवतु ओम श्री साईनाथाय नमहा अध्याय छ राम जन्मूत्सव श्री गणेशाय नमहा, श्री सरस्वत्याय नमहा, श्री गुरु भ्यो नमहा, श्री कुल देवताय नमहा, श्री सीता राम चंद्रा भ्याम नमहा, श्री सद्गुरु साइना थाय नमहा राम नव में उत्सव तथा मसीद ना जिरुनों धार्म वरणन करता पहला सद्गुरुनों महिमा जानों जोईए गुरुना हस्त स्पर्षनी शक्ती साचा सद्गुरु सुकानी बनी शिष्यने भावसागर सहज बार करावे छे सद्गुरु शब्द सांभरतांज मने साई बाबानों स्मरण थाई छे जाने ते पोते मारी सामे उभा मारा कपाले उदी लेपन करी पोतानों वरद हस्त मारा मस्तक पर मोकता देखाई छे अने ते वेडा मारु अंतर आनंद थी उबरहाई छे कल्पना तथा कामना थी भरेलो जे सूक्ष्म देह समग्र प्रुथुईने भर्खी जता अग्नीमा पन बढ़ी शक्तो न थी ते मात्र गुरुनों हस्त स्पर्ष थतांज नश्ट थाई छे अनेक पूर्व जन्मना पाप धोवाई जाई छे दैवी धार्मिक वार्ताना श्रवण मात्र थी जेमना माथामा चक्कर आवे छे तेवा लोकोपन सद्गुरुना दर्षन मात्र थी शान्त बनी जाई छे साई बाबानी रूपाली प्रतिमाना दर्षन थतांज हर्ष थी गडूं रूंदाई छे तथा आखो आसुथी उबराई छे अने रदय भाव थी नमी पड़े छे हूं ब्राम्भन छूं एवूं भान आपणामा जगाडे छे आत्म दर्षन नो आनंद दे छे अने तेज पड़े तारा मारा नो भेद निर्मोड करे छे तथा परमात्मा साथे आपणू एकत्व साधे छे शास्त्र वाचन वेडातो डगले डगले मने मारा सद्गुरु सामबरे छे अने लागे छे के जाने साई बाबाज राम के कुरुष्ण रूपे पोतानी जीवन कथा मने संबढ़ावे छे दाखला तरीके जारे हूं भागवत वांचवा बेसूं छों त्यारे श्री साई पग्थी मस्तक सुधी कुरुष्ण बने छे अने भाग्तों ना कल्याण अर्थे पोते जाने भागवत अगर उद्धव गीतानू गान करता होए तेवू मने लागे छे जारे कोई धार्मिक वार्ता केवानू हूं शरू करू छों त्यारे थोड़ा वाक्यों पण हूं रच्ची शक्तों नथी पण बाबा स्वतह जारे मारा पासे लखावे छे त्यारे हूं लखे जाओ छों छता तेनों अन्त जाओ तो नथी जारे भाग्त मां अहंत्व जागे छे त्यारे बाबा पोताना हाथ हेज ते दाबी दे छे अने पोतानी शक्ती अर्पीने पण तेनू धार्यूं थवा दे छे, तेने आत्म संतोष दई सुखी करे छे, जे कोई श्री साईने साष्टान प्रणाम करे छे, तथा सर्व भावे तेमने शरणे जाई छे, ते पुरुष्णा जीवनना सर्व पदार्थ, धर्म, अर्थ, का मोक्ष, वण मागे बाबा पूरे छे, तेनी मुक्ती सहज थाई छे, कर्म, ज्यान, योग, तथा भग्ती ए चारे अलग मार्ग द्वारा बाबा आपणने ठेट सुधी दोरी जाई छे, आमा भग्तीनों खाडा टेकरावाणों तथा कांटाणों मार्ग छे, अने थे काप मुश्केल छे, पन सद्गुरु पर शद्धा राखी चालिये, तो खाडा मा तथा कांटा मा पड़ता बची जवाई छे, अने सीधा चालवा थी बाबा आमारगे धारेला मुकामे प्रभु पासे आपणने जरूर पहुँचाडे छे, दुरुष्टान तो आपीने बाबा आवस्तु खात्री पूर्वक कही छे, स्वता सिध्ध ब्रह्म तथा आ जगत ने उत्पन्न करनारी शक्ती माया अने उत्पन्न थहेलू आ जगत ए त्रणे अन्ते तो एकनू एकत छे, ए विशय में भग्तो ना श्रय नी खात्री आपता साई बाबा कहे छे मारा भग्तो ना घरमा कदी अन्न वस्त्रों नो तोटो पढ़शे नहीं, मारा पर मन लगाडी जे भग्तो मारों पूजन करे छे, तेमनू हूं सदा कल्यानाज करू छों भग्वान श्री कृष्णे पण गीतामा एज बाद कही छे, माटे अन्न वस्त्रनी तो बहु चिन्ता आज कर्षो नहीं तमारे कई जोईतू होए तो भग्वान पासे मागो, जगतना मान पान छोड़ी दे जो तमारू वर्तन एउ रागजो कि जे थी प्रभु कृपा तथा तेमना आशिर्वाद तमारा उपर उत्री आवे अने तेमना दर्बार मा तमने मान मणे संसारी मान पान थी छेत्राशो नहीं रुदय मा देव मूर्ती दुडता थी पदरावी ने स्थाप जो प्रभु पूजा माज मन इंद्रियोंने मग्न बनाओ ए सिवाय अन्य कोई चीजनो लोब राख्षो मा मारू स्मरन करवा माज मन बुद्धी लगाड़ जो जे थी देह माँ धन माँ के संसार माँ मन क्याई भटक्षे नहीं त्यारेज तमिचिंता मुक्त शान्त अचल बन्छो सत्संग माँ पड़ेला मननू लक्षण जे छे भटक्टू मन सत्संग मग्न कदी बन्तू नथी हवे शिरडीमा राम नोमी उत्सवनी कथा सामड़ो शिरडीमा सवथी श्रेष्ट उजवातो उत्सव राम नोमी नो छे सने ओगणी 125 ना साई लीला मासिक ना पाना एकसो सत्तानू उपर तेनू संपून व्रुत्तान ताप्यूं छे ने वाजवासर को छे ए उत्सवना वर्णन नो सार अहिया पूछूं उद्भव गुंड को परगामना सरकल इंस्पेक्टर गोपाल राव बाबाना परमभक्त हता बाबाना आशिरवात्ती तेमने त्यां पुत्त्र थयो आप प्रसंग नी खुशाली मां सने अधारसो सतानू मां मेडो अर्थात उरुस उजवानू तेमने मन थयो आवात शिरडी न अन्यभक्तो तात्या पातिल दादा कोटे पातिल तथा माधोराव देशपांडे पासे तेमने मुकी तेमने सवने पणा वात गमी आ वस्तुने बाबानी रजा तथा आशिरवाद मल्या त्यार बाद आ उरुस उजवानी मनजूरी माटे कलेक्टरने आपवा अर्जी घडी पण गामना कुलकर्णी ये आवो मिलो भरवानी विरुद्ध रिपोर्ट करयो तेथी आ अर्जी ना मनजूर थाई पण आ वस्तुने बाबाना आशिरवाद मल्या हता तेथी तेमने पुना प्रहत्न करयो अने छेवटे कलेक्टरनी मनजूरी मली श्री बाबानी सलह लई आ उरूस नो दिवस्त नक की ठरावयो तेमा साई बाबानो कोई शुब हेतु हतो तेम लागे छे राम नौमी तथा उरूस एम बे उत्सव एकत्र करी बे कोम हिंदू मुसलिम नी एकतानोज तेमनो हेतु हतो त्यार बाद बनेला बनाओ पर थी पन जणाय छे के बाबानो आहेतु सफल थायो छे मेलाने मनजूरी तो मली पन बीजी मुश्केलियो उभी हती श्रीडी ना नकडु गाम छे त्यां पाणी निखास तंगी हती गाम मा बेकुवा हता एक कुवा नुपानी उनाड हमा खारू थाय जतू हतू अने बिजानुपानी खुटी पड़तू हतू श्री बाबा खारा कुवा मा पुण्य नाकी पाणी मेठू बनावेiben छता तेमा पूर्तू पाणी तो नोतू तेथी तात्या पाटीले कोसनु मंडान मुकी कुवा माथी पाणी लेवानी गोठोन करी हंगामी दुकानों उभी करी कुस्तीना अखाडा गोठ वया गोपाल राव गुंड नो एक मित्र अहमद नगर नो दामू अन्ना कासार नामे हतो तेने बेस त्री हती छता एक के संतान नो तु तेने पनसाई बाबा न आशिरवाती पुत्रो थया गुंड नी सूचना थी आ उत्सवने सर्घस मा फेरववा तेने एक सादो ध्वज धजा तयार करा दी बीजो एक जरी भरेलो वावटो आपवा श्री नाना सहेब निमोण कर कबूल थया गाममा आ उत्सवने सर्घस मा फेरववा सारू एम बे ध्वज मलया सर्घस गाममा बध्धे फर्याबाद आ बे ध्वज श्री बाबाना द्वारका माई मशीद ना बे खुणे खोडवानो नक्की थया आज पन एज प्रमाने सर्घस राम नौमीना दिव से फरे छे संदल सर्घस आ मेला साथे एक बीजू सर्घस पन जोडवानों प्रारंब थे कोरहलना अमीर शक्कर नामे एक मुसलिम भक्त ना दिलमा आ संदल सर्घस नो विचार उठे मोटा मुसलिम ओलियाना मानमा आ सर्घस निकले छे तेमा एक थाली मा घसेलू चंदन तथा चंदनना थोड़ा टुकडा मुकी लोबानना धूपवाड़ू मोटू धूपियू लई वाजा आवगाड तुमा सर्घस निकले छे अने गाम मा फरे छे छेले मसीद मा आवी थाली मानू चंदन मसीदना गोखला तथा दिवाल पर छाटे छे आ सर्घस नी व्यवस्था प्रथमना त्रोण वर्ष लगी अमीर शक्करे करी हाती अने त्यार बाद तेनी पतनी करे छे आम एकज हिंदुओना राम नौमी नू द्वज सर्घस तथा मुसलिमोंनू संदल सर्घस साथे साथे ज निकले छे अने आज लगी कोई दिवस तेमा कशी हर्कत के टंटा अफिसाद थया न थी गोठवन साही बाबाना भकतो राम नौमी नो दिवस बहु पवित्र आनंद प्रद गणे छे गणा खरा भकतो ते दिवसे शिरडी आवी आ मेलानी व्यवस्था मा सारो भागले छे ए वेलानू बहारनू सर्व कामकाज तात्या कोटे पाटिल करता अने अंदर नी बध्धी व्यवस्था करवानू एक स्त्री भकत नामे राधाकृष्ण माईने सोंपी हतु माईने त्यां ते प्रसंगे महमानूनी भारे गिर्दी रती ते थी तेमने खावा पिवानी तथा मेलानी चीज वस्थु तयार करी राखवानी बध्धी गोठोण आ माईनेज करवानी हती श्री बाबानी धोणी नलिधे द्वार का माईनी दिवालो फरस बंधी तथा अक्खी मसीद काली मेश बनी जती हती ते बध्धु धोई साफ करवानू तथा तेने धोडवानू काम आ माताजी खुशी थी करता हता बधी वस्थुपो ते ठेकाना सर्मुकी देता हता गरीबोने भोजन जमाडवानू बाबाने बहु प्रियातु ते थी अन्न दान आ उत्सवनू एक मुख्य अंग हतु ते माटे राधाक्रुष्ण माईन स्थान पर विविध मिठाई मोटा पाया पर तैयार थाती आ काम मा घणा श्रिमन्त धन्वान भक्तो पन आगल पड़तो भाग लेता हता राम नौमी ना उत्सव रूप उरूस आम आ सर्व सुन्दर रिते चालवा लागियों आ मिळो अगत्ते नो उत्सव बनेयों इस वी सन 1912 थी ते मा थोड़ो फेर भार थायो ए वर्ष आ मिळा मा श्री साई सगुण उपासना पत्तरिकाना लेखक भक्त श्रीक कृष्णराव जोगेश्वर भीष्म अमरावतीना दादा साहिब खापड़े नी जोड़े आवया अने एक दिवस अगाउथी आवी दीक्षितना वाडामा मुकाम करेव ते ओश्रीमा सूता हता त्यारे लक्ष्मन राव उर्फे काका महराजनी पूजाना साहित्ते लई मसीद मा जता हता ते वेडा तेमना मनमा एक नवो तरंग आवयो उरूस अर्थात मेडो शिरडीमा राम नौमीना दिवसे उजवाई छे ते वस्तु पाछण कोई इश्वरी संकेत छे राम नौमीनो दिवस हिंदुओने मन बहु पवित्र अने प्रिय दिन छे तो पची ते दाले राम जन्म उत्सव शामाटे ना उजवो आ वाद काका महाजनीने पन पसंद पड़ी अने आ बाबतमा बाबानी रजा मेड़ावी एऊ नकी थेयों पण आ प्रसंगे प्रभुना गुण कीर्तननु गान करे ते वो हरिदास क्या थी लावो ए प्रश्ण उपस्तित थे पन श्री भीश मेज आ प्रश्णनो तोड काड़ेयो के राम जन्म उपरनु मेर चेलू रामा ख्यान तयार करी रूछे वड़ी हूं पोतेज कीर्तन करीश अने काका महाजनी ये हार्मोनियम बजावूं सूठ ने साकर्नो प्रसाद राधाकृष्ण मा ये तयार करी देवू एम बद्धी व्यवस्था करी तेथी तेओ बहार शूं चाली रहूं छे ते जान तहता जारे तेओ आव्या त्यारे वाडा मा शूं चाली रहूं छे एवो प्रश्ण महाजनी ने बाबाय पूछया जरा घबराई जवा थी इमहाजनी या प्रश्ण नो अर्थ समझया ने तेथी तेतो मुंगा बेठा एथी बाबाय श्री भीश्म ने पूछू के तारे शूं केहूं छे त्यारे श्री भीश्मे राम नौमी उत्सव उजववानी पोतानी होशनी सर्व बात करी अने आपनी छेवटनी रजा लेवा आवया छे एम कहिऊं बाबाय खुशी थी रजा आपी ये थी सवुर राजी थया अने राम जैनती उत्सव नी तैयारी करवाला गया बीजे दाडे धजा ने तोरणों थी मसीद ने शनगारी राधा कृष्णमाई ए पारणू लेह आवया अने बाबानी बेठक सामे मुक्यों अने विधी शुरू थयी श्री भीश्म किर्टन करवा उभा थया अने महाजनी ये हार्मोनियम बजावा मांगयो इतला मा साइं बाबाय महाजनी ने उपर बोलावा एक मानस ने मुक्यो पनं ते बाबा पासे जाता अचकायाने मनमा थयो कि बाबा आउऊत्सओ उजवा देशे के केम छता ते बाबा पासे गया ते और बाबाय पूछें के आपारणू अहीं केम मुक्यों छे अने आबधू शू चाले छे त्यारे तेने उत्तर दिधो के राम नवमी उत्सवनो प्रारंब करिये छे ते माटे आ पार्णू मुकेलू छे पछी बाबा एक गोखला मा पड़ेलो एक हार पोते पहरेओ अने बीजो हार श्री भीश में ने पहरावेओ त्यार बाद कीर्तन शरू थाईओ जारे कीर्तन पूरू थाई रहेओ त्यारे जाय जाय राम ना हर्शनाद करता भारे आनन्द पाम्या पण बधे छूर्थी उडाडेलो गुलाल उँचे उड़ेओ अने बाबानी आँख मा पड़ेओ एथी बाबा क्रोधे भराया अने मोटे थी बोली बधाने गाडो तथा ठपको दिवा लागया पण बाबाना अंगत परीचैना भगतो जानता हता आठपको तथा गाडो तो तेमना आशिर्वाद रूप छे जेओ राम नो जन्म थायो कि तेवाज दुष्ट विचारो तथा अभिमान रूपी रावन तथा तेना राक्षसो ना संहार माटे बाबा क्रोधे भराय ते व पाधाकृष्ण माई ने धास्ती लागी के बाबा पेलू पारणू उपाड़ी फेंकी देशे तो ते भांगी जशे माटे तेमने महाजनी ने ते उपाड़ी लेवा कईयों ज्यारे महाजनी पारणू उपाड़ी छूटू करवा लागया त्यारे बाबाय तेने तेम करता थोड़ी वारमा बाबा शान्त थया। त्यारे बाकीनो कारेकरम, महापूजा तथा आर्ति थैं। ये पछी महाजनिये पारणू उपाड़ी लेवा बाबानी रजा मांगी। त्यारे बाबाय ना पाड़ी। अने ते बोल्या। हजी उत्सव पूरो थयो नधी। बीजे दाड़े बीजू किर्तन तथा गोपाल कालानी विधी थाई। आ विधी मां एक मातलामा दहीं तथा पउवानू मिश्रण भरी ते उन्चु टांगे छे। अने किर्तन पूरु थाई राया पछी। जें बाढ़ गोपालों जोडे क प्रुष्ण रम्ता हता तेम एमातलू फोडी नाखी तेमाना दही पोवां बद्धाने प्रसाद तरीके वेंची देवाई छे। आम आ विधी पूरीत हया पछीज पेलू पारणू त्यां थी उपाड़ी लेवानी रज्या आपी। आम आ राम नौमी नो उत्सव उज्व तेज दाहडे पेलू ध्वज सर्गहस तथा संदल सर्गहस पर निकलिया। तेनो ठाठ माठ पन अगाउना जेवोज हतो। त्यार्थी बाबानो उरूस राम नौमी उत्सव तरीके परिवर्तन पाम्यो। बीजे वर्श वर्शे सने 1904 मां सतारा जिला मां प्लेग चालतो हतो। श्री हरिदास ब्रहत सिद्ध कवटे पोताना गाम मां हरिदास तरीके कथा करी शके तेम नौता। तेथी ते पोतेज श्रीडी आवया अने काका साहिब दिक्षित मार्फत बाबानी रजा मेलवी ए साल तेमने ज की कायमी नियुक्त करया। त्यार थी घणा वर्षो सुधी आ काम तेमने कुषणता थी बजावियों हतो। सने 1912 थी आ 1910 वर्ष वधू वधू खिलतो गयो। चैत्रमास नी आठम थी बारस सुधी मानवियों ना मधपुडा जिऊं शिरडी बनी जाई छे। वधूने प्रसिद्ध मल्लो कुष्टी मा उत्रे छे। गरीबोंने मोटा पाया पर भोजन पाय छे। राधाकृष्ण माईना प्रयास्थी शिरडी एक संस्थानच बनी गयूं छे। अने हवे तो बाबाना दर्बार माँ चीज वस्तुओ पन पार विनानी भेगी थवा लागी। बेट मा आवबा लागी। आजना सर्गहस माटे भगतो हाथी पन मोकलता हाता। जो के आम आ पार विनानी वस्तुओ आवी हती छतां बाबा कोई उपर कश्चों ध्यान देता नोता। पोते तो अगाउना जेवाज साधा विरक्तज रेता हाता। आ समारंभ मा तेमज बनने सर्गहस मा हिंदूओ तथा मुस्लिमों एक बनीनेज काम करता हाता। आज सुधी तेमा कोई मुश्केली उभी थाई न थी कि कशो टंटो फिसात थया न थी। शरूमा पांच थी साथ हजार मानसा प्रसंग एक टू थतु अतु। पन वदतां व मसीदनी मरामत बाबा आ कोई काम करवा देवा राजीज नो था। पन स्थानिक भक्त महरसा पती अवच्चे पड़ी बाबानी रजा मेरवी। एक रात्रे फरस बंदीनू काम पूरू थाई रहा बाद बाबानी बेठक माटेनो गुण पाटनो टुकडो बदलावी ने भक्तोय नानी गा समरावी ने ठीक करयो। मसीदना आगलना भागमा फड़ियू बहु नानू हतु। तेथी खूब अगवड पड़ती हती। ते वधारी ने तेना पर छापरू बांधी लेवानी काका साहिब दीख्षित ने इच्छा थाई। ए लोखण ना थामला पाटला इत्यादी खू उने ते बद्धा पाड़ी नाख्या ने फेकी दीदा। एक वार तो बाबाय खूब उष्केराई जाई ने एक थामलो एक हाथे पकड़ी हलावी ने उखाड़ी नाख्यों। अने बीजे हाथे तात्या पाटिलनी बोची पकड़ी तथा तेनो फेंटो खेंची ने तेमा बाबाय खिसा माथी रूपियों काड़ी जाने कोई शुब प्रसंगे बली देता होए तेम ते रूपियों पेला थामलाना पाया मना आख्यों। तात्या पन खूब डरवा लाग्यों। तात्या नो शुन थशे तेनी कोई ने कलपना पन नोती अने वच्चे पड़वानी कोई नहीं मतज नोती। भागोजी सिंधिया नामे बाबानो एक पतियों भगत रहतो। ते जरा आगल आवेओ तेने पन बाबाय ठकको मारे। माधोराव देश पांडे नी पन एज स्थिती थाई। आम जे कोई वच्चे पड़वा गया ते दरेक नी एज स्थिती नो क्रोध नरम पड़े। त्यारे तेमने एक दुकानदार ने बोलावी एक जरी भरेलो फेंटों मंगावे। अने जाने पोते तेनू भारे सनमान करता होय तेम ते फेंटों तात्या पाटिलने माथे बंधावे। बाबानू आउँ विचित्र वर्तन जोई ने सगढ़ा नो कशूज कारण कोई ने काई समझायो ने। कोई-कोई वार बाबा बहु शांत बेशता अने प्रेयम थी मीठी-मीठी वातो करता। पन कईक बहानू मलता एक खण माज पोते क्रोधे भराता हता। आवा घणा प्रसंग वर्ण भी शकाये। पन तेमा थी कया प्रसंग प बाबा हिंदू हता के मुस्लिम ते कथा तेमज तेमनी योगिक शक्तियों अने एवी बीजी बाबतोनू वर्णन करवा मावशे। स्वस्ते श्री संत सज्जन प्रेरिते भक्त हेमाल पन्त विरचिते। श्रे साई समर्थ सचरित्रे राम जन्म महुत्सव नाम छठो अध् पन्मस्तु शुभाम भावतु।